2023 ये साल खत्म होने में अब महज कुछ ही दिन बाकी है। ये साल इतने जल्दी खत्म हुआ कि कुछ पता ही नहीं चला। वैसे तो भारतीय टीम के लिए ये साल काफी बेहतरीन रहा है। वनडे विश्व कप के फाइनल को अगर भुला दिया जाए तो पूरे साल ही भारतीय cricket का दुनिया भर में बोलबाला रहा है। हमारे प्लेयर्स ने काफी अच्छा cricket खेला है और कई सारे रिकॉर्ड्स भी अपने नाम किए हैं। तो आइए ऐसे में जानते हैं कि भारतीय cricket की इस साल की पांच बड़ी घटनाएं। इस साल के शुरुआत में ही इंडियन प्रीमियर लीग यानी ipl में कोलकाता नाइट राइडर के लिए Rinku Singh ने एक ही ओवर में बैक टू बैक पांच छक्के लगाकर सनसनी मचा दी थी। रिंकू ने यश दयाल को लगातार पांच छक्के लगाकर गुजरात टाइटंस के जबड़े से मैच निकाल लिया था। बता दूं कि इस मैच के बाद Rinku Singh ने फिर पीछे मुड़कर नहीं देखा। रिंकू ने लगातार अपना जलवा दिखाया और अब teamindia के लिए एक बड़े फिनिशर के तौर पर खेल रहे हैं। ये घटना 2023 में भारतीय cricket के लिए बड़ी घटनाओं में से एक है। इसके बाद इसी साल एशिया कप के फाइनल में मोहम्मद सिराज ने अपनी घातक गेंदबाजी से पूरी दुनिया में अपना डंका बजा दिया। सिराज ने एक ही ओवर में चार विकेट लेकर श्रीलंका को बैकफुट पर लाकर खड़ा कर दिया था। मोहम्मद सिराज के घातक गेंदबाजी के आगे श्रीलंका ने महज 12 रन के स्कोर पर अपने छह विकेट गंवा दिए थे। आपको बता दूं कि सिराज ने इस मैच में कुल छह विकेट झटके थे। तो वही श्रीलंका की टीम सिर्फ 50 रन पर ऑल आउट हो गई थी और इसके बाद भारत ने यह मैच को सिर्फ सैंतीस गेंदों में जीता था। 2023 में भारतीय टीम के लिए ये एक सबसे बड़ी घटना थी। इसी साल भारत में पहली बार महिला प्रीमियर लीग की शुरुआत भी की गई थी। पहले सीजन में harmanpreet kaur की कप्तानी में mumbaiindians के टीम ने दिल्ली कैपिटल्स को फाइनल में हराकर पहला खिताब हासिल किया था। महिला प्रीमियर लीग के पहले सीजन को दुनिया भर में काफी अच्छा रिस्पांस मिला था। 2023 के साल में ये यादगार पलों में से एक था। भारतीय cricket के लिए यह साल virat kohli के 50वें शतक के लिए भी याद किया जाएगा। virat kohli ने महान sachintendulkar को पीछे छोड़ते हुए वनडे cricket में 50 शतक लगाने का विश्व रिकॉर्ड अपने नाम किया। वनडे cricket में इस आंकड़े को छूने वाले virat एकलौते बल्लेबाज है। virat के इस कामयाबी पर पूरी दुनिया में वाहवाही हुई थी। 2023 के साल में यह सबसे यादगार पलों में से एक पल है। इसके बाद साल के आखिर में जरूर भारतीय टीम का वनडे विश्व कप के फाइनल में हारने से दिल टूट गया हो, लेकिन इसके बावजूद teamindia के प्रदर्शन ने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया था। teamindia के विश्व कप के पूरे प्रदर्शन की पूरी दुनिया ने तारीफ की थी। फाइनल में मिली हार के बावजूद भारतीय क्रिकेट टीम cricket के तीनों फॉर्मेट यानी टी ट्वेंटी, वनडे और टेस्ट में नंबर वन बनी रही। तो ये बड़ी पांच घटनाएं भारतीय cricket के लिए 2023 में हुई है। वैसे आपके हिसाब से 2023 में सबसे बड़ी घटना कौन सी थी और क्यों, कमेंट्स करके बताइए। I hope ये जानकारी भरी वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी, तो वीडियो को एक लाइक कर देना और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसे कुछ नए और रोचक जानकारी के साथ। तब तक धन्यवाद।